आपको जानकर हैरानी होगी कि महारास्ट्र के सोलापुर में सबसे योग दुलहनुन लड़कियों को माना जाता है जो बीड़ी बनाना जानती हैं दुलहे के घरवाले दूर दूर से इन लड़कियों के छोटे छोटे घरों में उन्हें देखने आते हैं इन लड़कियों की योगता मापने का पैमाना, शिक्छा, कमाई या राशिफल नहीं बलकि बीड़ी बनाने की शमता है क्योंकि यहां रोजगार, पाने और आजीविक चलाने के लिए सबसे जरूरी यही है, आपको बता दें स्थानिया निवासी, राधा एक सर्टिफिकेट दिखाते हुए कहती है, मैं बच्पन से अपनी मा के साथ बीड़ी बना रही हूँ, मेरी योगता के आधार पर मुझे फैक्टरी से सर्टिफिकेट भी मिल गया है, अब मुझे शादी या देहेज के बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, बता दें कि यह सर्टिफिकेट यहां रूजगार की गारंटी माना जाता है, हम आपको बता देते हैं कि बीड़ी कमपनियां यहां के दैनिक मजदूरों को उनके स्किल लेवल के आधार पर सर्टिफिकेट जारी करती हैं, सर्टिफिकेट पाने वाली ओरतें लड़कियों को प्रोविडेंट फंड, बोनस और चिकित्सीय मदद मिलती है, राधा बताती हैं कि यह कार्ड पाना पक्की नौकरी पाने जैसा ही है, एक समय पर कपड़ा उध्योक का गड़ रहे सोलाप होती है, महिलाएं तेंदू पत्ते को हलके से मोड कर उसमें तंबाकू भरती हैं और बिना पत्ती तोड़े उसे धागे से बांध देती हैं, राधा को एक दिन में एक हजार बीडी बनाने पर 140 रुपे मिलते हैं, जिसमें से कुछ पैसे प्रोविडेंट फंड के लिए भी करते हैं, दिन भर घर में काम करने के बाद बीडी शाम को फैक्टरी भेज दी जाती हैं, बारवी के बाद पढ़ाई छोड़ चुकी प्रियंका कहती हैं, बीडी बनाने वाली महिलाओं के ज्यादा तर बच्चे स्कूल जाते हैं, लेकिन पढ़ने लिखने के बावजूद नौकरी की कोई गारंटी नहीं है, ऐसे में हमने बीडी बनाना शुरू कर दिया, अगर मुझे भरोसा खुता की ग्रेजुएशन के बाद मुझे नौकरी मिलेगी तो मैं जरूर पढ़ती, बीडी बनाने वालों के नेता और पूर बिधायक नारसया आदम कहते हैं, को नौकरी नहीं मिलती है, बीडी कार्ड मिल जाने से महिलाओं को शादी के लिए दहेज चिंता नहीं करनी पड़ती है, नेक्स्ट नाइन स्प्रेच्छल की रपार्ट